और अब आपको दिखाते हैं देश और दुनिया की बीस बड़ी खबरें फटाफट अंदाज में। अनंतनाग में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच हुई फायरिंग में लश्कर का एक आतंकी मारा गया, जिसकी पहचान सज्जाद तांत्रे के तौर पर हुई है। बताया ये जा रहा है कि सुरक्षा बलों की टीम इस इलाके में जांच के लिए पहुंची थी और अब जब तलाशी दल संदिग्ध के ठिकाने पर पहुंची तो आतंकियों ने फायरिंग की शुरुआत कर दी, जिसमें लश्कर का आतंकी सज्जाद तांत्रे मारा गया है। आतंकी सज्जाद ने ही तेरह नवंबर को अनंतनाग में दूसरे राज्यों के दो मजदूरों पर हमला किया था। बेंगलुरु में हुए ब्लास्ट केस में पुलिस ने बड़ा पर्दाफाश किया। इस मामले में शामिल आतंकवादी की पहचान कर ली गई है। साथ ही इसमें पी एफ आई के शामिल होने की आशंका जताई जा रही है। घटना में केरल के पी एफ आई मॉड्यूल के शामिल होने का शक जाहिर किया जा रहा है। खबरों के मुताबिक साजिश में शामिल एक आतंकवादी की पहचान हो गई है। बताया गया है कि वो काफी समय से जांच एजेंसियों के रडार पर था। कर्नाटक के मंगलुरु में ऑटो रिक्शा में हुए धमाके पर बड़ी जानकारी सामने आ चुकी है। कर्नाटक डी जी पी प्रवीण सूद ने इस धमाके को आतंकी साजिश माना। वहीं ऑटो रिक्शा में हुए धमाके का सी सी टी वी फुटेज भी सामने आ चुका है, जिसमें पहले जोरदार विस्फोट हुआ और फिर आग लग गई। इस केस की छानबीन के लिए जांच एजेंसियां एक्शन में आ चुकी है। पुलिस के साथ एन आई ए की टीम भी ब्लास्ट वाली जगह पर पहुंची और जांच की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया। श्रद्धा हत्या केस में पुलिस का एक्शन जारी है। दिल्ली के छतरपुर में आरोपी आफ्ताब को लेकर पुलिस उसके घर पहुंची और उससे वहीं पर पूछताछ की। इसी घर में आरोपी आफ्ताब ने पूरी वारदात को अंजाम दिया और उसके बाद उसके शव के टुकड़े को ठिकाने लगाया था। वहीं मेहरौली जंगल में भी पुलिस की टीम लगातार जांच कर रही है। यहां सुरक्षा को देखते हुए पुलिस ने जंगल के एंट्री पॉइंट पर बैरिकेडिंग कर दी। श्रद्धा मर्डर केस में दिल्ली से लेकर मुंबई तक पुलिस की छानबीन जारी है। इस बीच मुंबई में श्रद्धा के पूर्व मैनेजर करण भरी और दोस्त गॉडविन और शिवानी महात्रे से पुलिस ने पूछताछ की, जिसमें एक पर्दाफाश और हुआ है। पूछताछ में श्रद्धा के दोस्तों ने बताया कि आफ्ताब आए दिन मारपीट की घटना को अंजाम देता था। गॉडविन ने यह भी बताया कि आफ्ताब ने श्रद्धा का गला दबाने की भी इससे पहले कोशिश की थी। बी जे पी अध्यक्ष जे पी नड्डा कर्नाटक दौरे पर बल्लारी पहुंचे और नौ शक्ति समावेश कार्यक्रम का उद्घाटन किया। यहां उन्होंने जनता को संबोधित किया और कहा कि आज जनजातीय समाज के विकास के लिए बी जे पी की सरकार प्रतिबद्ध है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य में जनजातीय समुदाय के लिए हर योजना में प्राथमिकता दी गई है। पी एम मोदी तीन दिन के गुजरात दौरे पर। इस बीच पी एम मोदी ने अमरेली में रैली की और जनता को संबोधित किया। इसके साथ ही पी एम ने गुजरात के वेरावल में भी रैली की और कहा कि बी जे पी की सरकार में गुजरात का विकास हुआ है। वहीं रैली से पहले पी एम सोमनाथ मंदिर पहुंचे और पूजा अर्चना की। यहां उन्होंने चांदी के कलश से बाबा सोमनाथ का जलाभिषेक किया और आशीर्वाद भी लिया। कतर में आज से फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का आगाज होने जा रहा है। पहला मुकाबला मेजबान कतर और इक्वाडोर के बीच होगा। वहीं ओपनिंग सेरेमनी में दुनिया भर के सितारे जलवा बिखेरेंगे। वहीं FIFA World Cup opening ceremony में शामिल होने के लिए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ दोहा पहुंच चुके हैं। फीफा वर्ल्ड कप में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे।
खालिस्तानी आतंकी हरविंदर रिंदा की मौत की खबर आ रही है। बताया ये जा रहा है कि उसकी मौत पाकिस्तान में किडनी फेल होने की वजह से हुई। आतंकी रिंदा लंबे समय से ड्रग एडिक्ट रहा है। उसकी मौत की अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। भारतीय सुरक्षा एजेंसियां रिंदा के मौत की खबर की जांच की आ, में जुटी हुई है। रिंदा पर I S I की मदद समेत कई आरोप लगे थे। उत्तर प्रदेश के ललितपुर में पुलिस ने अवैध शराब के साथ दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। सदर कोतवाली इलाके में पुलिस और आबकारी विभाग ने छापेमारी की। मौके से दो सौ चालीस लीटर कच्ची शराब और एक भट्टी बरामद की गई। साथ ही करीब तीन हजार छह सौ किलोग्राम शराब बनाने का सामान बरामद किया गया। इन सभी सामानों को नष्ट कर दिया गया। छापेमारी के दौरान पुलिस ने दो आरोपियों को भी गिरफ्तार किया है। यू पी के गाजियाबाद में एक बच्ची पर स्ट्रीट डॉग के झुंड ने हमला कर दिया। बच्ची किसी काम से बाहर गई थी, तभी तीन कुत्ते उसके पीछे दौड़ पड़े। ये पूरी घटना हाउसिंग सोसाइटी में लगे सी सी टी वी में रिकॉर्ड हो गई है, जिसमें एक ग्यारह साल की बच्ची के पीछे तीन कुत्ते दौड़ते हुए दिखाई दिए। एक स्ट्रीट डॉग ने बच्ची के पैर में काट लिया था, जिसके बाद उसे डॉक्टर से दिखाया गया। उत्तर प्रदेश के कानपुर में अजगर निकलने से हड़कंप मच गया। हालांकि वन विभाग की टीम ने अजगर का रेस्क्यू कर उसे जंगल में छोड़ दिया। करीब पांच से छह फीट लंबा अजगर देखकर गांव में अफरा तफरी का माहौल हो गया। असल में महाराजपुर थाना क्षेत्र के पास एक विशाल अजगर दिखा, जिसे देखते ही वहां के लोग दहशत में आ गए, जिसके बाद वहां के लोगों ने वन विभाग को बुलाया और अजगर का रेस्क्यू किया गया। बिहार की राजधानी पटना के दानापुर से दिल दहला देने वाली तस्वीर आई है सामने, जिसमें एक पिकअप वैन भीषण आग की चपेट में। इस घटना से वहां हड़कंप की स्थिति कुछ देर के लिए, और यह हादसा उस वक्त हुआ जब वो पिकअप सड़क से गुजर रही थी। इसी दौरान उसमें आग लग गई और ये आग लगातार फैलती जा रही थी, जिसके बाद घटनास्थल पर पहुंचकर दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग को कंट्रोल किया। पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा में राशन कार्ड पर गलत सरनेम लिखे जाने की वजह से एक आदमी ने अधिकारी के सामने अनोखा प्रदर्शन किया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। राशन कार्ड में गलत सरनेम लिखे जाने की वजह से इस आदमी ने अधिकारी के सामने भौंक कर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन करने वाले का नाम श्रीकांत दत्ता है, लेकिन राशन कार्ड में उसका नाम श्रीकांत कुत्ता लिखा हुआ है और जिसके वजह से उसने अधिकारियों के सामने ये रास्ता अख्तियार किया। बढ़ते ठंड के बीच दिल्ली में प्रदूषण का कहर भी देखने को मिल रहा है। कुछ दिनों से दिल्ली की हवा में थोड़ा सुधार देखने को मिल रहा है, लेकिन एक बार फिर वायु की गुणवत्ता बिगड़ती जा रही है। दिल्ली के सभी एयर क्वालिटी स्टेशन पर हवा की गुणवत्ता दो सौ के पार यानी खराब श्रेणी में दर्ज की गई है। दिल्ली की बिगड़ती हवा लोगों की सेहत के लिए बेहद खतरनाक है। अमेरिका के पश्चिमी न्यूयॉर्क में हो रही भारी बारिश से हालात पूरी तरह से पटरी से उतर चुके हैं। वहां पिछले दो दिनों से लगातार बर्फ पड़ रही है, जिसकी वजह से अब तो सड़कों पर छह फीट बर्फ की मोटी परत बिछ चुकी है। बर्फ ने सड़क किनारे खड़ी गाड़ियों को ऐसे ढक लिया कि उन्हें देख पाना भी मुश्किल हो चुका है। सभी मकानों पर भी बर्फ की मोटी परत का कब्जा हो चुका है।
तुर्की ने सीरिया के उत्तर और उत्तर पूर्वी इलाकों में हवाई हमले कर कई कुर्द लड़ाकों को मार गिराने का दावा किया है। तुर्की कुर्द लड़ाकों को आतंकी बताता है और वहां पहले से ही कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी के खिलाफ वो ऑपरेशन चला रहा है और उसी के तहत तुर्की ने एक के बाद एक कई हवाई हमले कर, जिसमें दावा यह किया गया कि छह से ज्यादा कुर्द लड़ाके मारे गए। वहां से सामने आई एक तस्वीर में वो इलाका लगातार बमों के हमलों से गूंजता रहा। रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में एक गैस पाइपलाइन में भीषण धमाका हो गया, जिससे उस पूरे इलाके में अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। हालांकि इस बात की जानकारी नहीं मिल सकी है कि किस वजह से ये धमाका हुआ है, लेकिन इस भीषण धमाके के बाद वहां भयंकर आग लग गई। उसे देखकर ऐसा लगा जैसे वहां कोई ज्वालामुखी फटा हो। आग के शोलों के साथ धुएं के गुबार ने पूरे आसमान को ढक लिया। गाजा पट्टी में दो दिन पहले हुए हादसे में मारे गए इक्कीस लोगों की अंतिम यात्रा में हजारों लोगों की भीड़ जुट गई। यह हादसा उत्तरी गाजा पट्टी के घनी आबादी वाले जाबलिया शरणार्थी शिविर में एक चार मंजिला रिहायशी इमारत में आग लगने के लिए हुआ था, जिसमें इक्कीस फलस्तीनियों की मौत हो गई थी और उनमें कई बच्चे और महिलाएं भी शामिल थी, जिन्हें हजारों लोगों की मौजूदगी में अंतिम विदाई दी गई। ईरान की राजधानी तेहरान में हिजाब विरोधी आंदोलन के दौरान सुरक्षा बल ने प्रदर्शनकारियों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई। हिजाब के खिलाफ न केवल तेहरान बल्कि ईरान के कई शहरों में पिछले कई दिनों से लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं और इसी कड़ी में जब राजधानी तेहरान के एक इलाके में प्रदर्शनकारी अपनी आवाज बुलंद कर रहे थे, तभी ईरान के सुरक्षा बल के जवानों ने उन पर गोलियां चला दी।